हेलो दोस्तों, देखिए आज हम इस वीडियो में आपको दिखाएँगे कि एक aluminium kitchen कैसे बनाते हैं। ये प्योर aluminium kitchen होगी और इस, ये क्राफ्टर हमारा बनाने लग गया है एक aluminium kitchen के फ्रेम। ये हमने एंगल और फ्रेम पहले से ही काट के रख रखे हैं और हम आपको खाली इसको असेंबल करके दिखा रहे हैं कि इसमें पेज और मार्किंग हमने पहले से ही करके रख रखी है, पेज मारने की बस प्रक्रिया जारी है। और हम आपको आगे वीडियो में भी दिखाएँगे कि किस तरीके से फ्रेम फिट होते हैं और एंगलें आपको तो फिट होती हुई नज़र आ ही रही होंगी। तो चलिए वीडियो में बने रहते हैं और देखते हैं कि हमारा क्राफ्टर एक aluminium kitchen कैसे तैयार करता है। तो ये हमारे कुछ एंगल के टुकड़े असेंबल हो चुके हैं और इसका एक आ, बोले तो बर्गा फिट हो चुका है लगभग। ये अब दूसरी साइड का बर्गा भी फिट होने जा रहा है, जिसमें हमारा क्राफ्टर पेच लगा रहा है ड्रिल मशीन की मदद से। और ये अब कुछ बीच के बर्गे लग रहे हैं जो हमारा क्राफ्टर लगा रहा है। अब ये दूसरी साइड का बर्गा तैयार होने की कगार पर है। ये लगभग लगभग तैयार होने ही वाला है। ये हो गया। ये हमारा क्राफ्टर इसको पलट के नीचे वाले ग्रुप में भी, ग्रुप का मतलब एंगलों में भी पेच लगाएगा। और ये लगभग लगभग ये हमारा एक फ्रेम तैयार हो चुका है, जिसे हम आगे वीडियो में फिट करते हुए भी दिखाएँगे। और ये हमारे क्राफ्टर महोदय कुछ अच्छी स्पीड में लग रहे हैं आज। ये हमारा लास्ट एक फ्रेम का लास्ट पेज लगते हुए ये लग गया। अच्छा, एक बीच में भी रह गया था। अच्छा ठीक है, हमारा क्राफ्टर लगा रहा है। ये अब ये फ्रेम फिट होते हुए काफ़ी अच्छा लग रहा है। क्राफ्टर की मेहनत रंग लाती हुई बहुत अच्छी तरीके से फिट किया है इन्होंने। ये एक फ्रेम फिट हो गया है, अभी दूसरे फ्रेम की तैयारी चल रही है। ये जैसे कि मैंने बताया था कि एंगल के टुकड़े हमने पहले से ही सुराख करके और काट के रख रखे हैं, वह खाली असेंबल करने की देर है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए हमने पहले से ही काट रखे हैं ये, जिससे कि वीडियो बनाना भी आसान हो जाता है और किसी भी सामान को तैयार करने में टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होता, इसलिए हम पहले से ही एंगल के टुकड़े काट के रखते हैं फ्रेमिंग की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अभी देखो सेकंड फ्रेम भी तैयार हो चुका है लगभग लगभग। तो अगर आप किसी भाई को अगर किचन बनवानी हो तो हमारे क्राफ्टर से संपर्क कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन काम करते हैं, काम में मज़ा आ जाता है, लगता है कि हाँ भाई किसी अच्छे मिस्त्री या अच्छे कारीगर ने काम किया है। ये देखिए, ये फ्रेमिंग का कुछ व्यू दिखाते हुए हम। अब ये लास्ट फ्रेमिंग हमारा रह चुका है। ओहो, हमारा क्राफ्टर इसमें निशान लगा के भी दिखा रहा है आपको। अच्छी मशीन है, शायद बहुत अच्छी मशीन है, बहुत तेज़ी के साथ काम कर रही है। अच्छा है एक मिस्त्री के लिए, औजार अच्छे हों तो मेहनत कम पड़ती है और काम काम भी आसानी से हो जाता है। एक ये अच्छी बात है कि औजार अपना बहुत अच्छा होना चाहिए। बहुत बढ़िया। हमारा क्राफ्टर भी काफ़ी कुशल है और यूनिक काम करता है हमारा क्राफ्टर। बहुत बढ़िया। ये लगभग फ्रेम हमारा थर्ड फ्रेम भी तैयार हो चुका है। ये हमारा क्राफ्टर लगा कर दिखा रहा है। बहुत अच्छा, ये तैयार हो चुका है। अभी हम ये अलमारी का फ्रेम भी आपको लगा कर दिखाएंगे। ये किचन के साथ ही एक काफ़ी ऊंची अलमारी है। ये हमारा फ्रेमिंग तैयार हो गया अलमारी का। अलमारी भी बोल सकते हैं, कबर्ड भी बोल सकते हैं, हम तो अलमारी ही बोलेंगे, हमारी भाषा में तो अलमारी ही होती है ये।
ये अब अंदर का फ्रेमिंग का कुछ माल कटा हुआ है, फ्रेमिंग कटे हुए हैं। ये पौन डेढ़ साइज़ होता है aluminium में। पौन एक एक साइड पौन होता है, एक तरफ़ को डेढ़ साइज़ होता है। इसको बॉम्बे भी बोलते हैं। ये पौन डेढ़ बॉम्बे है। अब इसमें छः साठ के पेज लगते हैं इसको फिट करने के लिए। ये हम आगे वीडियो में दिखाएँगे कि छः साठ के पेज हमारा क्राफ्टर इसमें लगाएगा। और ये <clears throat> चार एम एम के सुराख कर दिए हमारे क्राफ्टर ने। ये कुछ हमारे फ्रेमिंग को तराशते हुए हमारा क्राफ्टर, जिससे कि शाइनिंग अच्छी आती है और कोई भी गैप नहीं रह जाता है। और जिस, जैसे कि मैंने बोला ये aluminium है, थोड़ा सा ये कहीं पे भी हल्का फुल्का दब जाता है तो उसको ठीक कर रहा है हमारा क्राफ्टर। और फिर हमारा क्राफ्टर दूसरी फ्रेमिंग को थोड़ा सा तराश रहा है, जिससे कि कोई बाबरी इसमें ना रह जाए और कोई कमी बेसी या जैसे कहीं पिचका हुआ हो तो वो भी हमारा क्राफ्टर ठीक कर रहा है। बहुत अच्छा, काफ़ी तेज़ी से हाथ चलते हैं हमारे क्राफ्टर के। ये एक अच्छे मिस्त्री की पहचान है कि ये तेज़ी से हाथ चलाएँगे तो काम <clears throat> टाइम से पूरा हो जाएगा और काम टाइम से ही पूरा हो तो अच्छा होता है, लेट होता है तो अच्छा नहीं लगता, पेंडिंग में काम चला जाता है। और ये हमारा दरवाज़ा कुछ असेंबल होने की तैयारी में रहे। ये तैयारी अच्छी तैयारी है। अच्छा है मिस, ये हमारे मिस्त्री साहब अब ड्रिल मशीन से करने लगे हैं। अच्छी बात है, जल्दी हो जाएगा काम। ये हमारा एक डूर तैयार हो चुका है। ये छः साठ के पेज हैं दोस्तों, जैसे मैंने पीछे भी वीडियो में बताया था। ये छः साठ के पेज होते हैं जिसमें ये दरवाजे में अच्छी तरीके से फिट हो जाते हैं, जिससे दरवाज़ा हिलता नहीं है। ये छः साठ के पेज होते हैं जो हमारा क्राफ्टर कस रहा है अभी फ्रेमिंग में। ये एक दरवाजे का फ्रेम है, ये अभी हमारा क्राफ्टर लगा कर भी दिखाएगा आपको। ये देखिए, ये हमारा क्राफ्टर दरवाजे को लगा कर दिखा रहा है, किस तरीके से खुलेगा वो भी दिखाएगा अभी। ये ये देखिए, इस तरीके से खुलेगा ये।
ये हम सारे पल्ले या दरवाजे बोल सकते हैं, ये लगा चुके हैं हम। ये हमारे ड्रॉ भी लग, लगभग लगभग लग लग गई हैं। अभी इनका सामने का फ्रंट डोर लगना बाकी है, क्योंकि इसमें वुडन रेसे की <clears throat> सीट हमने ली है, हम उसको पेस्ट करके दिखाएँगे आपको। अभी हम डबल टेप का इस्तेमाल करेंगे। ये डबल टेप आ गया हमारा, ये डबल टेप आ चुका है। डबल टेप एक तरफ से डोर पर चिपक गया है और दूसरी साइड से इसकी पॉलीथीन हटाकर हम सीट को भी चिपकाएँगे। ये सिलिकॉन लगाते हुए क्राफ्टर, जिससे कि <clears throat> silicon जो है इसको सीट को हटने नहीं देगा और डबल टेप फ़िलहाल रोक कर रखेगा। और सिलिकॉन का बाद का काम रहता है, क्योंकि बाद में सिलिकॉन हटती नहीं है, वो कटर से काटनी ही पड़ती है। ये हमारे क्राफ्टर ने सीट पेस्ट कर दी है। फ़िलहाल डबल टेप का मजबूती रहती है और जब 24 घंटे हो जाते हैं तो ये सिलिकॉन अपनी पकड़ कर लेती है, तो फिर बिल्कुल फिट हो जाता है। ये लगभग देखो, अब हमारा क्राफ्टर हैंडल लगा चुका है। पोलोथीन जो इसके सामने से लगी रहती है वो भी हटा दी है हमने। ये कुछ इस तरीके से वुडन सीट लग गई है। इसमें सबसे अच्छी बात क्या रहती है कि जैसे कि किचन में गंदगी होती है, उससे कभी ना फ्रेम सड़ता है ना गलता है, क्योंकि aluminium है और ये जो सीट है दोनों तरफ से aluminium पेस्ट है और बीच में इसके रबड़ है, तो गलने का कोई मतलब ही नहीं है। ये सालों साल चलती है, इसलिए ये सक्सेस भी है, ना इसको दीमक लगती है ना कुछ होता है इसमें। ये बहुत बेस्ट है। ये हमारी किचन लगभग तैयार हो चुकी है और हमारे <clears throat> एक ड्रो भी खोल कर दिखा रहा है क्राफ्टर। इसमें आप बर्तन भी रख सकते हैं, छोटी छोटी प्यालियाँ रख सकते हैं। ये हमारा ये कुछ इस तरीके से बन चुका है। पूरी किचन लगभग लगभग तैयार हो गई है और ये हमारी अलमारी भी तैयार हो चुकी है। हमने डिटेल में इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, इसलिए हम आपको शॉर्ट शॉर्ट दिखा रहे हैं जो आपके समझ में आ, आ, आ सके। बहुत अच्छा वर्क हो गया है और आपको भी इस तरीके का वर्क कराना हो तो हमारे क्राफ्टर से संपर्क कर सकते हैं। ये बहुत बढ़िया, ये टोटल किचन का टूर दे रहा हूँ मैं आपको। ये लगभग इस तरीके से तैयार हो चुकी है, बहुत अच्छी लग रही है। खाली इसकी टैपिंग छुटानी बाकी रह गई है, ये हमारा क्राफ्टर छुटा देगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.